जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में संतान सप्तमी व्रत जो है वो कब किया जाएगा, किस दिन किया जाएगा, संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हिंदू धर्म में संतान सप्तमी व्रत विशेष महत्वपूर्ण है। यह व्रत माताएं अपने बच्चे की दीर्घायु की कामना को लेकर करती हैं। यह व्रत हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को किया जाता है। इस दिन भगवान शिव, माता पार्वती और गणेश भगवान का विधि विधान से पूजन अर्चन किया जाता है। बहुत सारे लोग इसे ललिता सप्तमी के नाम से भी जानते हैं। कब है संतान सप्तमी या ललिता सप्तमी, आइए जान लेते हैं। भाद्रपद माह की जो सप्तमी तिथि है वो 9 सितंबर को रात्रि को नौ बज के तिरपन मिनट से आरंभ हो रही है और जो समाप्त हो रही है वो हो रही है 10 सितंबर को रात्रि को ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर। ऐसे में उदया तिथि को मान्य रखते हुए संतान सप्तमी का जो व्रत है वो 10 सितंबर को दिन मंगलवार को पूरी विधिवत रूप से किया जाएगा। संतान सप्तमी के व्रत के महत्व के बारे में अगर एक नज़र डालें तो संतान सप्तमी का व्रत संतान की लंबी उम्र के लिए रखा जाता है और बहुत सारी ऐसी माताएं जिनके पास पुत्री रूपी धन है लेकिन वो पुत्र रूपी धन जो है वो चाहती हैं, तो ऐसी जो भी माताएं बहनें हैं वो पुत्र की कामना को लेकर संतान सप्तमी व्रत कर सकती हैं। बहुत ही ज़्यादा लाभकारी व्रत माना जाता है। जो बहनें पुत्र रत्न से वंचित हैं ऐसी बहनें संतान सप्तमी व्रत जो है वो ज़रूर करें और देखेंगे कि अगले साल तक आपके घर में भी जो पुत्र है वो ज़रूर आएगा। तो अगर आप चाहती हैं या मान लीजिए कि अगर आपके पास संतान नहीं है और बहुत परेशान हैं, संतान आपके घर में नहीं आ रही है, तो आप कुछ दिन संतान सप्तमी का जो व्रत है वो करके देखिए, मतलब एक दो साल करके देखिए और जैसे ही आप देखेंगे कि आप व्रत करती हैं, माता पार्वती महादेव आपके घर में बहुत ही जल्दी खुशियों की किलकारी जो है वो गूंजने का आशीर्वाद जो है वो ज़रूर देंगे। अब मैं पूजा मुहूर्त की बात बता देती हूँ कि संतान सप्तमी का जो पूजा है वो कब होगा। तो जो अभिजीत मुहूर्त है वो ग्यारह बज के बावन मिनट से लेके बारह बज के बयालीस मिनट तक रहेगा। तो इस बीच आप पूजा कर सकते हैं। संतान सप्तमी का जो व्रत है वो मतलब सुबह नहीं किया जाता है जल्दी, थोड़ा बीच के टाइम में किया जाता है, वही दस ग्यारह बारह बजे। बहुत सारी बहनें साढ़े दस या ग्यारह बजे से पूजन जो है वो करना शुरू करती हैं और बारह बजे तक जो पूजन है वो समाप्त कर देती हैं। तो ये जो व्रत होता है ये अपने बच्चों के लिए रखा जाता है। मैं भी इस व्रत को करती हूँ और मैंने अपने कई सारे वीडियो जो है वो पिछले साल दिखाए थे आप सबको, चूड़ी वगैरह सारा कुछ। तो जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं सारा कुछ आप सबके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। अभी मैं पूजा विधि जो है वो बता देती हूँ। तो जो संतान सप्तमी का व्रत है वो किस प्रकार से करना चाहिए, तो सबसे पहले आपको स्नान ध्यान करना चाहिए। फिर माता पार्वती, महादेव और भगवान गणेश की प्रतिमा आ, मतलब ऐसी फ़ोटो या ऐसी प्रतिमा लगाएं जिसमें पूरा परिवार जो है वो साथ में हो। फिर कलश जो है वो स्थापित करना चाहिए, गाय के घी का दीपक जलाना चाहिए और जो शिव परिवार है उनको चंदन, कुमकुम, फूल, अक्षत, भोग, कलावा, पुष्प जो है वो अर्पित करना चाहिए। और इस व्रत में सात पुए जो है वो माता पार्वती के लिए बनते हैं, सात पुए स्वयं के लिए बनते हैं और जो सात पुए होते हैं प्रसाद वाले माता पार्वती वाले वो प्रसाद के रूप में वितरित कर दिए जाते हैं। बाकी जो सात पुए होते हैं वो आपको स्वयं ग्रहण करने होते हैं और ये आ, मतलब सूर्यास्त के पहले ही ग्रहण करने होते हैं और एक बार ही खाए जाते हैं, एक अन्न ही खाया जाता है। इसलिए जो पुए हैं वो बनाए जाएंगे तो एक बार में ही आपको खाने होंगे। और संतान की रक्षा की खुशहाली की जो कामना है वो आपको महादेव के पूरे परिवार से करनी है और बाद में संतान सप्तमी व्रत की जो कथा है वो ज़रूर सुननी है। इस व्रत में एक चांदी का छल्ला या चांदी की चूड़ी जो है वो बनवाई जाती है, उसमें सात निशान जो है वो होते हैं। मैं अपने आगे आने वाली वीडियो में आप सबको दिखाऊंगी किस प्रकार की जो चूड़ी है वो होती है। साथ ही साथ जैसे जो चूड़ी होती है वो मनमास का जब महीना आता है तो इसको नई बनवाना पड़ती है, मतलब बीस आने की चूड़ी जो है वो बनवाई जाती है और हर साल नहीं बनवाते हैं नई चूड़ी। बहुत सारे लोगों के यहाँ ऐसा विधान है कि जितने पुत्र होते हैं उतनी चूड़ियाँ होती हैं, पर हमारे यहाँ का ऐसा विधान नहीं है। हमारे यहाँ चाहे पुत्र जितने भी हों लेकिन चूड़ी जो है वो एक बनती है। लेकिन जब मनमास, खरमास या अधिक मास लगता है तब नई चूड़ी बनवानी पड़ती है। अगर घर में कोई बच्चा जो है वो जन्म लेता है या किसी का शादी ब्याह जो है वो होता है परिवार में, तो ये चूड़ी जो है वो नहीं बनवाई जाती है। ये चूड़ी जो है वो सुनार को दे के और मतलब उसमें बीस बीस आने जो है वो और डलवा के नई चूड़ी जो है वो बनवा ली जाती है, या आप नई चूड़ी जो है वो भी खरीद सकते हैं। तो इस प्रकार से ये जो व्रत है वो किया जाता है। साथ ही साथ इस वर्ष नई चूड़ी बनवाई जाएगी या नहीं बनवाई जाएगी, तो देखिए इस बार कोई भी अधिक मास, खरमास या मनमास जो है वो नहीं लगा है, तो मनमास अधिक मास वाली चूड़ी जो है वो इस साल नहीं बनेगी। हाँ, अगर आपके परिवार में आपके घर में किसी की शादी हुई है या अगर कोई बच्चा छोटा जो है वो आपके घर में जन्म लिया है तो आपको इस चूड़ी को ज़रूर बनवाना चाहिए। बाकी ये जो चूड़ी है बहुत सारे लोगों की बहुत सारी इकट्ठा हो जाती हैं, तो आप उनको पलटवा के कुछ ले सकते हैं, लेकिन आपको कमर से ऊपर मतलब जो भी पहनते हैं, चाहे वो अंगूठी हो गई या चूड़ी हो गई या नाक का हो गया, कान का हो गया, बेंदी हो गई, गले का हो गया, इस प्रकार से आप बनवा सकते हैं। इस जो मान लीजिए चूड़ी है उसको पैरों में नहीं पहनी जाती है। जैसे बहुत सारे लोग इकट्ठा हो जाती हैं जो चूड़ियाँ, तो फिर उसको पलटवा के तोड़ियाँ वगैरह मतलब पायल वगैरह जो है वो ले लेते हैं, तो फिर ऐसा नहीं करना चाहिए। पैर में ये संतान जो है वो नहीं पहनी जाती है, इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो 10 तारीख को जो संतान सप्तमी है, 10 सितंबर को दिन मंगलवार को किया जाएगा। आप लोग भी संतान सप्तमी का जो व्रत है वो अगर करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिए और अपनी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो आप लोग मुझे सपोर्ट ज़रूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आप लोग वीडियो देखते हैं, आपको अच्छा अगर लगता है तो आप सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना करें, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रसन्नता होती है और नए नए वीडियो जो है वो लाने की अभिलाषा भी होती है। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जो है वो बिल्कुल करना ना भूलें। तुरंत करें और नई नई जानकारी जो है वो प्राप्त कर लें। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।